दोस्तों, saregamapa अपने नए सीजन के साथ वापस आ चुका है और हम सभी जानते हैं कि saregamapa जब भी टीवी पर टेलीकास्ट होता है तब टीआरपी के सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है। और saregamapa के इस नए सीजन का पहला एपिसोड भी टेलीकास्ट हो चुका है और आज इस शो का दूसरा एपिसोड टेलीकास्ट हुआ। वैसे शो में अभी ऑडिशन राउंड टेलीकास्ट हो रहा है, लेकिन ऑडिशन में ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिला और इस बार के नए सीजन में एक दो नहीं बल्कि पूरे पांच जज हैं। जी हाँ, जिससे साफ साफ पता चलता है कि इस बार saregamapa में कंपटीशन एक लेवल ऊपर रहेगा। तो चलिए जानते हैं कि आज saregamapa के एपिसोड में किस किस कंटेस्टेंट ने ऑडिशन दिया और किसे इस शो के आगे के राउंड के लिए सेलेक्ट किया गया। लेकिन वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप कमेंट में ये बताओ कि इस शो के पांचों जज में से आपका फेवरेट जज कौन है। तो आज इस शो में सबसे पहले ऑडिशन दिया श्रीनिधि ने और इनके ऑडिशन परफॉर्मेंस के बाद जजेस स्टेज पर आकर श्रीनिधि की तारीफ करते हैं और इनको आगे के राउंड के लिए सेलेक्ट भी किया गया। उसके बाद देवरू, पोटियो सेन, अनमोल रजा ने एक एक करके परफॉर्मेंस दिया और इन तीनों को ऑडिशन जजेस को पसंद आया, तभी तो शो के जजेस ने तीनों को नेक्स्ट राउंड के लिए सेलेक्ट कर लिया। तो अगला ऑडिशन परफॉर्मेंस हुआ श्रद्धा का। जी हाँ, श्रद्धा का ऑडिशन रॉकिंग परफॉर्मेंस था, मतलब जजेस भी झूमने लगे थे और इनको भी आगे के राउंड के लिए सेलेक्ट किया गया है। तो वहीं अरसनूर ने भी लाजवाब ऑडिशन परफॉर्मेंस देकर जजेस को इम्प्रेस कर दिया और नेक्स्ट राउंड में अपनी जगह बना लिया। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ उज्जवल का। जी हाँ, उज्जवल ने बेहतरीन ऑडिशन परफॉर्मेंस दिया और इनका परफॉर्मेंस जजेस को इतना पसंद आया कि जजेस स्टेज तक आ गए और इनको आगे के राउंड के लिए सेलेक्ट कर लिए। तो वहीं सबसे खास परफॉर्मेंस हुआ bidisha का। जी हाँ, bidisha ने आज सभी का दिल जीत लिया, चाहे वो जजेस हो या ऑडियंस हो, सभी का मन मोह लिया और इनको आगे के राउंड में जगह भी दिया गया है। अब आप बताओ इन सभी में से आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है। आप कमेंट करके अपनी राय जरूर देना और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक लिए जय हिंद।